चक्रवात मिंगजू तमिलनाडु क्षेत्र के ऊपर बंगाल की खाड़ी में बन रहा है। इसका असर विदर्भ पर ज्यादा नहीं पड़ेगा, लेकिन बारिश धीमी होगी। इसके तटीय क्षेत्र में 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तूफानी हवाएं चलेगी और विदर्भ में तेज हवाएं चलेगी। इसके अलावा 5 दिसंबर को बारिश होगी। 6 दिसंबर को और बारिश होने की संभावना है। क्षेत्रीय मौसम विभाग के वैज्ञानिक मोहनलाल साहू ने बताया कि 7 तारीख को भी असर कम होगा।
अभी एक साइक्लोन जो तमिलनाडु में चेन्नई से करीब 100 किलोमीटर दूर है, मिंगचुंग नाम से है, तो वो साइक्लोन जो है वो नॉर्थवर्ड मूव करेगा आगे 24 आवर्स में और मछलीपट्टनम के पास में आंध्रा कोस्ट को जो है ये क्रॉस करेगा। उसके बाद में थोड़ा नॉर्थवर्ड मूव उड़ीसा तक करेगा और उसके बाद में रिकर्व होकर ये वेस्ट बंगाल होते हुए बांग्लादेश की तरफ जाएगा। ये मॉडल्स के जो है प्रेडिक्शन है। तो ये चूँकि अंदर सेंट्रल इंडिया की तरफ नहीं बढ़ रहा है, इसलिए इसका इफ़ेक्ट सेंट्रल इंडिया में बहुत ज़्यादा नहीं होगा। इतना ज़रूर है कि इसके कारण क्लाउडीनेस और बारिश जो है उसकी पॉसिबिलिटी रहेगी। लाइट टू मॉडरेट रेन हो सकता है विदर्भ में और ये ज़्यादा इफ़ेक्ट जो है पाँच, छः और सात को विदर्भ में रहेगा। उसमें सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट छः तारीख को रहेगा। तो हम हमारे यहाँ पे चूँकि ये सिस्टम रिकर्व हो रहा है, इसलिए इसका इफ़ेक्ट थोड़ा सा क्लाउडीनेस और रेनफॉल इसके रूप में रहेगा।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।